हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Sujeet में। तो दोस्तों, आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण बातों को जानेंगे कि अंतिम 8 से 10 दिन में क्या पढ़े या क्या छोड़े, वो सभी इसी वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आप बस अंत तक जरूर देखने का प्रयास कीजिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण ये वीडियो है। तो चलिए दोस्तों, इस सेशन को यहीं से देखते हैं। सबसे पहले ये बता दें कि सबसे पहले आपको हेल्थ पर ध्यान देना है। ये कह क्यों कह रहे हैं हेल्थ पर, क्योंकि मान लीजिए अभी आप जो शाम के समय पढ़ते हैं तो एक एक दो दो बजे तक आप पढ़ते हैं, तो उसमें क्या होता है, उसमें आप नींद अच्छी से नहीं ले पाते हैं, ठीक है। तो उसमें आपको हेल्थ पर भी ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा और आपका हेल्थ ख़राब हो जाएगा, जिससे क्या होगा कि आपका जो है पढ़ाई नहीं हो पाएगा अधिक से अधिक। तो आप जो है अधिक से अधिक जो है हेल्थ पर ध्यान देने का प्रयास कीजिएगा। अगर आप सुबह सॉरी सुबह में पढ़ना चाहते हैं तो सुबह 3 से 4 बजे अगर आप उठ जाते हैं, उस समय पढ़ते हैं तो उस समय जो है आपको याद हो जाता है, ठीक है। उस समय आपको जगना ही चाहिए, क्योंकि सुबह के समय में क्या होता है कि माइंड पूर्णतः जो है फ्रेश रहता है और आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो आप वो आपको याद भी हो जाता है, ठीक है। तो आपको पहले तो है आप लगभग 10 से 11 बजे के बीच आपको पढ़ लेना चाहिए, यानी कि अगर आप उस समय अगर सोना चाहते हैं तो उसी समय सो जाइए। ऐसा नहीं कि एक एक दो दो बजे तक पढ़े और उसे क्या होगा कि नींद अच्छी नहीं लगेगी और उससे क्या होगा कि आपका जो है हेल्थ ख़राब हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे है लिखा गया कि अच्छे से नींद लेना चाहिए, ठीक है। तो अच्छे से नींद जो है आपको ज़रूर ही लेना चाहिए, क्योंकि नींद अगर आपका पूर्णता हो जाता है तो आप कोई भी सब्जेक्ट आप उठा कर लेकर पढ़िएगा तो आपका जो है ए टू जेड समझ में भी आ जाएगा। अगर नींद अगर पूर्णता नहीं हो पा पाएगी तो आप कोई भी सब्जेक्ट पूर्णता जो वो दिन होता है वो आपका ख़राब चला जाएगा। और यहाँ पे है कि क्वेश्चंस बैंक को ज़रूर ही पढ़ लेना चाहिए दोस्तों। अगर अभी के समय में अगर आप कुछ नहीं पढ़े हैं तो क्वेश्चंस बैंक अगर 3 से 4 साल के प्रीवियस ईयर भी अगर क्वेश्चन बैंक दोस्तों अगर हल कर लेते हैं तो आपको ए टू जेड समझ में आ जाएगा दोस्तों। यानी कि क्वेश्चन बैंक से ही कुछ क्वेश्चन जो है आपके बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछ लिए जाते हैं। 3 से 4 साल के अभी भी समय है दोस्तों, 8 से 10 दिन ये बचा हुआ है अगर अच्छे से पढ़ने के लिए तो अभी भी आप देख सकते हैं। बात आती है लॉन्ग क्वेश्चंस के बारे में, तो लॉन्ग क्वेश्चन भी बताएंगे कि कहाँ से पढ़ना है। और देखिए जितना पढ़े हैं उतना काफ़ी है दोस्तों, ठीक है। बस उसे आप रिवीजन करते रहिए, ठीक है। और यहाँ पे आता है कि देखिए अगर मैथ्स के स्टूडेंट हैं तो हम थोड़ा सा बताना चाहते हैं। देखिए ऑब्जेक्टिव तो है ही दोस्तों। अब मैथ के अगर स्टूडेंट है तो देखिए इसमें क्या जानना है कि अगर बीटीसी या, या एनसीईआरटी आपके पास जो मैथ है उसका ऑब्जेक्टिव लगभग 128 या 130 ऑब्जेक्टिव होगा, उसे आप जरूर ही किसी तरह से आपको मालूम होना चाहिए उसका आंसर दोस्तों, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में 15 से 20 क्वेश्चन जो होता है ऐसे वह बुक से ही रिलेटेड पूछ लिए जाते हैं। वैसे जो है फार्मूला का जो है आपको ज़रूर ही याद रखना चाहिए फार्मूला का दोस्तों, ठीक है। वैसे फार्मूला का एक वीडियो लाएंगे, उसमें आपका पूरा अब ऑब्जेक्टिव जो है क्लियर हो जाएगा मैथ के फार्मूला से रिलेटेड, जितने भी क्वेश्चंस होगा उससे आप रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है। वैसे आप बुक के ऑब्जेक्टिव को जरूर ही याद कर लीजिएगा दोस्तों, उसे हल भी कर लीजिएगा, किसी तरह से आपको आंसर मालूम होना चाहिए। और देखिए शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस अगर याद करना चाहते हैं तो आपको टॉपर सीरीज हम बता देंगे, हम थोड़ा सा एक से दो मिनट बताएंगे, उसके बाद हम लोग वो सभी क्वेश्चंस को देख लेंगे, ठीक है। इसी सेशन में बता देंगे कि कहाँ कहाँ से आपको पढ़ना है टॉपर सीरीज के माध्यम से। और लॉन्ग क्वेश्चंस के बाद आता है तो प्लेलिस्ट में आपको लॉन्ग क्वेश्चन मिल जाएगा। चलिए दोस्तों हम लोग प्लेलिस्ट में चलते हैं और सभी वीडियो को आप उसको अगर आप देख लेते हैं तो आपका रिजल्ट जो है बेटर से बेटर हो जाएगा, यानी कि जितना आप उम्मीद नहीं कर पाएंगे उससे भी ज़्यादा आ जाएगा दोस्तों। फर्स्ट डिवीजन तो ये तो हर हाल में आना तय है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों हम लोग प्लेलिस्ट में चलते हैं। देखिए दोस्तों यूट्यूब पर जब आएंगे तो Study With Sujeet आपको सर्च करना है। Study With Sujeet अगर आप सर्च करते हैं तो सबसे पहले इस आइकन पर हम लोग क्लिक करेंगे, ठीक है। इस आइकन पर जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए ये प्लेलिस्ट यहाँ पे दिखाई दे, दे रहा होगा। प्लेलिस्ट आपको जब दिखाई दे ही रहा होगा तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है टॉपर सीरीज, इसमें लगभग 24 वीडियो है और भी हम वीडियो बनाएंगे तो इसमें डाल देंगे। टॉपर सीरीज को अच्छे से तैयारी कर लीजिएगा। इस इससे रिलेटेड इसमें जो है आपको दिखाना चाहते हैं, इसको जब क्लिक करेंगे तो इसमें देखिए इसमें शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस भी है और यहाँ पे देख सकते हैं सभी जो क्वेश्चन है इसमें आपको मिल जाएगा। शॉर्ट टाइप क्वेश्चन यानी कि सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है इसमें आपको मिल जाएगा दोस्तों, सभी सब्जेक्ट का दोस्तों, ठीक है। और बात आती है लॉन्ग क्वेश्चंस के बारे में, तो लॉन्ग क्वेश्चंस जब आएंगे यहाँ पे तो देखिए जितने भी शुरुआत के जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है होगा वीडियो, ये पैंतीस वीडियो है, अट्ठाईस वीडियो है, उनतीस वीडियो है और यहाँ पे सत्रह वीडियो है। ये सभी क्वेश्चंस को आप लोग जल्दी से तैयार कर लीजिएगा। इसे मैथ में छः वीडियो है और भी निकालने वाले हैं, ठीक है। तो शुरुआत के जितने भी हम प्लेलिस्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा वो सभी को आपको किसी तरह से देख लेना है। और देखिए नीचे आएंगे, नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा लॉन्ग क्वेश्चन दोस्तों। यहाँ पे देखिए यहाँ पे मिलेगा आपको लॉन्ग क्वेश्चन, थोड़ा सा नीचे आएंगे, देखिए इसमें आठ वीडियो है केमिस्ट्री का लॉन्ग क्वेश्चन दोस्तों। लॉन्ग क्वेश्चन अगर अच्छे से देख लेते हैं तो आपसे जो है एक भी प्रश्न तो नहीं छूटने वाले हैं। वैसे हम जो है लॉन्ग क्वेश्चन और भी वीडियो तीन से चार क्वेश्चन और निकालेंगे जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन पूर्णतः क्लियर हो जाएगा। और यहाँ पर देखेंगे फिजिक्स का लॉन्ग क्वेश्चन है, फिजिक्स का लॉन्ग क्वेश्चन है, इसे भी आपको किसी तरह से देख लेना ही चाहिए दोस्तों। ये आठ वीडियो इसमें प्रोवाइड हुआ है और तीन से चार क्वेश्चन निकालेंगे लॉन्ग क्वेश्चन, और उस लॉन्ग क्वेश्चन को अगर अच्छे से तैयारी कर लेते हैं तो आपसे जो है एक भी प्रश्न उत्तर नहीं छूटने वाले हैं। आपको दिख रहा होगा, देखिए इधर से तो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्लियर हो ही जाएगा इस प्लेलिस्ट से। ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव और लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे तो नीचे आपको लॉन्ग क्वेश्चन यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। आपको यहाँ से आठ आठ वीडियो है, इसमें आपको लॉन्ग क्वेश्चन मिल जाएगा। देखिए तो दोस्तों इतना ही आपको बताना है। तो सबसे पहले बता दें कि आपको प्रैक्टिस करना ही पड़ेगा, किसी तरह से आपको प्रैक्टिस करना है। जितना अगर आप पढ़े हैं और जितना हम बताए हैं सेशन में वो आपको अच्छे से रेडी कर लेते हैं तो आपका जो रिजल्ट है यानी कि हर हाल में जो है फर्स्ट डिवीजन आना तय है दोस्तों, पूर्णतः फर्स्ट डिवीजन आना तय है। अगर जितना हम बताए हैं उतना बस आपको पढ़ लेना चाहिए दोस्तों, ठीक है। उम्मीद करते हैं ये देखिए ये फालतू वीडियो नहीं है दोस्तों, आपको बस बताना था कि आपको क्या-क्या करना चाहिए अभी के समय में दोस्तों। देखिए हम चाहते हैं आपका भले के लिए ही ये वीडियो बनाए, वैसे हम जो है ये सब वीडियो हम नहीं बनाते हैं, हम बस हमारे चैनल पर आप जाएंगे तो आपको बस पढ़ाई से रिलेटेड ही वीडियो होंगी, ठीक है। ये बस बताना था कि आपको जो है अधिक से अधिक जो देर रात तक नहीं जगना है, आपका हेल्थ अगर सही रहेगा तो आप दिन में भी अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है। और अच्छी नींद जरूर ही आपको लेना चाहिए, ये आप अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपका जो रिजल्ट है अच्छे मार्क्स से आप ला पाएंगे। ये पूर्णतः हम गारंटी के साथ करते हैं कि आपका जो जो रिजल्ट है अच्छा आएगा, हमारा जो उम्मीद करता है वो आप लाएंगे ही दोस्तों। तो इस प्रकार से इस महत्वपूर्ण सेशन को यहीं पे ख़त्म करते हैं और प्रैक्टिस करते रहिएगा दोस्तों रिवीजन। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में नए मुद्दे के साथ, तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद।